नमस्कार साथियों, आपका स्वागत है आपके YouTube channel trade with Ronik. चलिए दोस्तों, आज की शुरुआत करते हैं। आज का जो शेयर है वो है C E S C. C E S C के बारे में बात करने से पहले अगर अभी तक आपने अपना चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को बजाना बिल्कुल ना भूलिए। तो दोस्तों आज है छः जनवरी और सुबह के बारह बज के पंद्रह मिनट और है, लाइव मार्केट ओपन है। एक तरफ निफ्टी पूरी तरह से गिर चुका है तो दूसरी तरफ कुछ शेयरों के अंदर मूवमेंट बना हो तो उसमें सी ई एस सी भी है। तो सी एस सी के बारे में बात करते हैं, ये आपको अपने पोर्टफोलियो में भी ऐड करेंगे तो आने वाले टाइम पे अच्छी रिटर्न देगा, मल्टी बैगर भी साबित होने वाला है शेयर, क्योंकि ये कोलकाता बेस्ट शेयर है, कंपनी है। तो बेसिकली कोलकाता बेस्ट कंपनी है, वहाँ पे जितना भी बिजली का मेन सेक्टर बिजली का जो है वहाँ पे इस कंपनी के द्वारा होता है, सी ई एस सी द्वारा। तो बेसिकली ये कंपनी पावर सेक्टर के पावर जनरेशन में अंदर काम करती है, थर्मल, थर्मल द्वारा भी पावर जनरेशन का रिन्यूएबल एनर्जी के अंदर भी है। ये देख सकते हैं कंपनी की वेबसाइट है, मोटा मोटा आपको एक्सप्लेन करने की ज़्यादा जरूरत है नहीं, पावर सेक्टर की कंपनी है। बाकी अब इसका क्वार्टर टू का रिजल्ट आएगा तो इसका क्वार्टर थ्री का जब रिजल्ट आएगा इसके क्वार्टर थ्री रिजल्ट के बारे में बात करेंगे वो टाइम आने पर। बाकी ये सारा वेंचर इनका क्या है इलेक्ट्रिसिटी का, ये इनकी वेबसाइट है। तो मोटा मोटा आपको समझ आ गया सी ई एस सी लिमिटेड क्या करती है, पावर जनरेशन में पापा, power renewal, power energy, power generation का काम करती है कंपनी। अब चलते हैं शेयर के अंदर चल क्या रहा मूवमेंट वो समझते हैं। तो कंपनी कहाँ की है, देखो मैंने आपको पहले बताया था गोयनका ग्रुप की कंपनी है, संजीव आर पी संजीव गोयनका ग्रुप की कंपनी है ये, ठीक है ना, कोलकाता बेस्ट है। आप देखिए आज ये डेढ़ परसेंट की तेज़ी के साथ ये ट्रेड कर रहा है। तो आज ये ओपन होता है 89.50 पे एंड हाई मारता है ninety four point forty five पे, लो मारा 89.50, यानी जितने पे ओपन हुआ उतने पे ही लो मारा। 52 हाई है इसका एक सौ दो रुपये पैंतालीस पैसे का, 52 लो है सत्तावन रुपये बहत्तर पैसे का। तो ये देखिए बेसिकली कंपनी कब से है, 1988 से उन्नीस अठारह सौ निन्यानवे से कंपनी है, कोलकाता की है। कोलकाता में इसका हेडक्वार्टर है, कोलकाता में काफ़ी अच्छा वेंचर है, काफ़ी अच्छा रिन्यूएबल एनर्जी के अंदर बहुत अच्छा वर्क इनका, कोलकाता में बहुत ज़्यादा सप्लाई इनकी, कोलकाता के अंदर सबसे बेस्ट सप्लाई इनकी है। तो बेसिकली इनका पाँच दिन के अंदर अभी तक इसने शेयर ने हमारे को पाँच, पाँच, फाइव पॉइंट सत्तर परसेंट रिटर्न दिया पॉजिटिव में, एंड वन मंथ के अंदर अभी तक इन्हें तीन परसेंट रिटर्न दिया पॉजिटिव में, सिक्स मंथ के अंदर अभी तक इसने इक्कीस परसेंट रिटर्न दिया पॉजिटिव में, ईयर टू डेट के अंदर अभी तक इसने हमारे को three point eighty five percent return दिया पॉजिटिव में। तो बेसिकली मैक्स पे भी जाएंगे तो मैक्स के अंदर भी इसने अभी तक हमारे को मोटा मोटा तीन हज़ार रिटर्न दे चुका है ऑल टाइम में अभी तक ये। देखिए मैक्स के अंदर कितना अच्छा रिटर्न दे चुका है शेयर ये। तो इसका थोड़ा शेयर होल्डिंग देख लेते हैं इसका। तो बेसिकली इसकी शेयर होल्डिंग क्या है, प्रमोटर के पास इसकी होल्डिंग है उनचास पॉइंट बानवे एंड पब्लिक के पास है तेरह पॉइंट बारह एंड डी आई के पास है तेईस तेरह पॉइंट उनसठ तेईस पॉइंट उनसठ और एफ आई के पास है तेरह पॉइंट सैंतीस। तो बेसिकली इसकी शेयर होल्डिंग भी काफ़ी अच्छी है। समझने वाली चीज़ है कि शेयर होल्डिंग में एफ आई डी आई सबकी होल्डिंग अच्छी है, तो इन, अल्टीमेटली शेयर के अंदर मूवमेंट जब भी देखने को मिल रहा है और थोड़ा सा वैल्यू के अंडर चल रहा है तो वैल्यू भी काफ़ी अच्छी है इस टाइम पे। तो आप देखते हैं इसके थोड़ा सा मार्केट कैप समझ लेते हैं। C S C C E S C limited आपको B S C N S C दोनों में मिल जाएगा। इसका मार्केट कैप है ग्यारह हज़ार आठ सौ सतहत्तर करोड़ रुपये का। स्टॉक पी आठ पॉइंट पचहत्तर पे है। स्टॉक आर ओ सी इसका तेरह पॉइंट तेरह प्रतिशत है और बुक वैल्यू इसके अठहत्तर पे दो पैसे की है और रिटर्न ऑफ इक्विटी तेरह पॉइंट सात परसेंट पे। फेस वैल्यू इसकी एक रुपये की डिविडेंड कंपनी ने दिया अभी तक five point zero two percent की उस पर डिविडेंड दे चुकी है। कंपनी काफ़ी अच्छा है कि डिविडेंड दे रही है। देखिए डिविडेंड डील जो इसकी है अभी तक इसने five point zero point two percent यानी आपने शेयर को अपने पोर्टफोलियो में ऐड किया होगा तो आपको क्वार्टर ये ईयर वाइज इस कंपनी के शेयर ने आपको डिविडेंड दिया होगा। थोड़ा डिविडेंड पे आप व्यू डाल लेते हैं थोड़ा सा हम लोग, तो देखिए इसमें देखते हैं इसके अंदर डिविडेंड इनकी डील कितनी हुई है वो समझ लेते हैं थोड़ी सी। अभी तक इसमें स्प्लिट हुआ है क्या हो वो भी देखेंगे। तो बेसिकली क्या, अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो पहले वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। और देखिए यहाँ देखते हैं डिविडेंड इसका, तो डिविडेंड देखिए ये देखिए और डिविडेंड देखिए डिविडेंड डील कितनी ज़बरदस्त है इनकी एवरी ईयर। देखिए 2017 में इन्होंने दस रुपये का डिविडेंड दिया, 2018 में बारह रुपये का डिविडेंड दिया, 2019 में साढ़े सत्रह रुपये का डिविडेंड दिया, 2020 के अंदर इन्होंने बीस, बीस रुपये का डिविडेंड, डिविडेंड दिया और अब तो इन्होंने हद ही कर दिया पैंतालीस रुपये का डिविडेंड। यानी कि आपके शेयर, आपके पास शेयर होगा ना तो आप इसमें अच्छे खासा डिविडेंड के द्वारा भी आपको अच्छा खासा रिटर्न मिल जाएगा। आप इसमें होल्ड करके भी रखेंगे शेयर को। तो मैंने आपको पहले ही बताया था कि इस कंपनी को अपने साथ भी रखेंगे अपने पोर्टफोलियो में तो आपको अच्छे रिटर्न मिलेंगे। देखिए डिविडेंड डील देखिए इनकी क्या अल्टीमेट क्या ज़बरदस्त डिविडेंड डील दे रही है कंपनी। कंपनी पर लाइबिलिटी भी कर्ची भी, उसके बाद भी कंपनी डिविडेंड दे रही है, तो कंपनी अल्टीमेटली ग्रोथ क्यों नहीं करेगी। आप देखिए ना, आपके पास सौ शेयर हैं, ठीक है, आपने सौ शेयर लेके रखे हुए हैं तो आपको रिटर्न कितना अच्छा मिल रहा है, यानी पैंतालीस रुपये का एक, एक डिविडेंड एक शेयर पे, तो यानी कि आपको कितना अच्छा रिटर्न मिल जाएगा, यानी फोर्टी फाइव परसेंट रिटर्न तो आपको डिविडेंड डील पे ही मिल रही है। देखिए एवरी ईयर इनका डिविडेंड ग्रोथ करता जा रहा है, तो ये काफ़ी चीज़ें होती है समझने वाली। तो ये देखिए इसका मार्केट कैप हो गया पूरा, इसमें इसके कुछ देखिए स्टॉक ट्रेड कर रहा है one point five percent times of book value के अकॉर्डिंग ट्रेड कर रहा है। कंपनी ने अपना डिविडेंड मेंटेन रखा है, company has maintain healthy dividend, अभी तक अट्ठाईस पॉइंट फिफ्टी नाइन परसेंट dividend दिया कंपनी ने। प्रमोटर ने अपनी इंक्रीज करी है होल्डिंग लास्ट दो क्वार्टर में, यानी कि टू पॉइंट नाइन पर नाइनटीन परसेंट इस कम प्रमोटर ने अपनी होल्डिंग इंक्रीज करी है इसके अंदर लास्ट टू क्वार्टर के अंदर। तो आप बेसिकली इसके अंदर चलते हैं tickertap के साइड पे आ गए तो इसमें क्या देखते हैं हम, देखिए ईयर ईयर वाइज भी कंपनी अच्छी खासी प्रॉफिट मेकिंग है, सेल में अप डाउन रेवेन्यू ऊपर नीचे है, बाकी कंपनी प्रॉफिट मेकिंग चल रही है एवरी ईयर। ये देखिए पहले 1.27 था, वो बढ़ के हुआ 1.33, तो ईयर ईयर वाइज भी सेल इसमें ज़्यादा देखने को मिल रहा है। बाकी अल्टीमेटली इधर भी 94% है मैं एनालाइजेबल इसमें बाय करने के लिए। अब चलते इसके चार्ट के अंदर चल के रहा वो समझते हैं।
तो देखिए मैंने इसका डेली चार्ट ओपन कर रखा था। डेली चार्ट पे देखिए यहाँ पे क्या हो रहा है, ये करेक्टिव देखिए यहाँ पे जो कैंडल बनती जा रही है और आज के दिन जो इन्वर्टेड हैमर कैंडल जो बना रही है तेजी को इंडिकेशन देती है। मैंने आपको हर टाइम बताया कि इन्वर्टेड हैमर हमेशा तेजी का इंडिकेशन देती है हमारे को। तो हमेशा इसमें ब्रेकआउट देखिए यहाँ पे जैसी ये देखिए यहाँ पे ये देखिए यहाँ पे करेक्ट इस कैंडल कल के दिन ये करेक्टिव होकर ना अब फिर से अब ट्रेंडिंग की तरफ जा चुका है। तो हमें क्या करना है, जो इसका स्टॉप लॉस रखना है आपको 84 के स्टॉप लॉस से या 85 के 84 के स्टॉप लॉस से बाय करके चलेंगे आप। अभी भी आप इसको अपने पोर्टफोलियो में ऐड कर सकते हैं, इसमें हर्डल है। तो ये देखिए ये है जहाँ पे ये 95 है, यानी कि 95 का हर्डल है। जैसे ये 95 को तोड़ेगा, क्योंकि इस नेकलेस को तोड़ेगा 95 को, तो ये उसमें और भी आप बाइंग देखने को मिलेंगी आपको आने वाले टाइम पे। तो 95 का स्टॉप 95 का अपना पहला टारगेट रहेगा, क्योंकि ये देखिए यहाँ पे, ये देखिए यहाँ पे ये इस एरिया के अंदर ही आ रखा शेयर इस टाइम पे। ये देखिए यहाँ पे ये इस टेरिटरी के अंदर शेयर फंसा हुआ है इस टाइम पे, इस कैंडल पे शेयर फंसा हुआ, ये शेयर ये कैंडल है 95 के, और इस कैंडल को सपोर्ट लेके चल रहा है शेयर इस टाइम पे। अगर 95 तोड़ता है तो दूसरा टारगेट मेरा यहाँ पे आएगा हंड्रेड रुपीज़ का, तीसरा टारगेट 104 का है। 20 से 25 दिन के सारे टारगेट आएंगे अपने। तो आपको क्या करना है, 84 के स्टॉप लॉस से बाय करिए। पहला टारगेट हमारा 95 का, क्योंकि इस टेरिटरी में शेयर फंसा हुआ है और 103 तक के टारगेट है इसके अंदर, तो 104 तक का मेरा लेवल है, क्योंकि जो कैंडल है यहाँ पे ये 108 तक के, तो यहाँ पे इस एरिया के अंदर शेयर आ चुका है। ये शेयर था 2018 के अंदर, दो साल प्रीवियस, दो टू टू इयर्स के यानी थ्री इयर्स के हाइस पे शेयर चल जा रहा है इस टाइम पे। तो ये सपोर्ट लेके फिर से आप बाइंग पे ऑप्शन देगा हमारे को। ये वीकली चार्ट था, थोड़ा डेली चार्ट आपका ओपन करके दिखाता हूँ। तो ये देखिए डेली चार्ट पे जो इंडिकेशन अब दिख रहा है हमारे को, ये देखिए। तो शेयर के अंदर मूवमेंट जो होती है ना, प्रीवियसली जो इसके शेयर के अंदर मूवमेंट बन चुकी थी, देखिए आज इन्वर्टेड हैमर जो डेली चार्ट पे भी बन रही थी, इधर देखिए यहाँ पे मैंने आपको बताया था, हर टाइम बताता हूँ आपको, ये ड्रैगन फ्लाई कैंडल जो बनी कल के दिन पे, तो यहाँ पे आप तेजी का इंडिकेशन दे रहे हो। वॉल्यूम देखिए कितना हैवी वॉल्यूम के साथ आज के दिन में बाइंग हो रही है। तो ये एम एस सी डी पे भी देखिए किस तरह स्लाइटली अप ट्रेंडिंग हो चुका है और आर एस आई हमारा 58 को पार कर रहा है। तो अपने को क्या करना है, इसमें पैसे सा होल्ड रखना और इसको आप अपने पोर्टफोलियो में भी ऐड करते हो लॉन्ग टर्म के लिए, तो आपको अच्छे रिटर्न देगा शेयर। शेयर के साथ साथ आपको डिविडेंड डील्स में काफ़ी अच्छी है। तो आप जो इन्वर्टेड हैमर जो कैंडल बन रही है इतने वॉल्यूम के साथ, तो मुझे लगता है इसमें अब तेज़ी के इंडिकेशन और देखने को मिलेंगे। जैसे ही अपना 95 का लेवल तोड़ेगा तो 104 तक के लेवल भी इजीली दिखा देगा। तो 20 से 25 दिन के लिए होल्ड रखिए आप इसको और पैसे के साथ बने रहिए। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर फॉरवर्ड करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you so much for watching this video.